हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? दुआ करता हूँ आप सभी अच्छे रहेंगे। तो आज इस Video में जिस टॉपिक पर मैं डिस्कस करूंगा, एक्चुअली यह Video उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही हेल्पफुल है जो YouTube पर videos अपलोड करते हैं, जो YouTube channel चलाते हैं। क्योंकि इस Video में मैं आप लोग को बताऊंगा कि YouTube पर videos अपलोड करने का सही तरीका क्या है, सही टेक्निक क्या है। इस टॉपिक पर आपको दूसरे यूट्यूबर्स के भी videos मिल जाएंगे, पर उन सभी सक्सेसफुल यूट्यूबर्स ने लैपटॉप और कंप्यूटर को यूज़ कर कर इस टॉपिक को समझाया है। मैं आप लोगों को Mobile के थ्रू कैसे करते हैं इस टेक्निक को बताऊंगा, क्योंकि हर एक काम का एक टेक्निक होता है। अगर उस टेक्निक के थ्रू जाते हैं तो आपका हर काम अच्छे से होता है, जिसको स्मार्ट वर्क बोलते हैं। तो आप मेरी videos को ध्यान से समझिएगा और जो भी गलतियाँ बताऊँगा, रिक्वेस्ट है उस गलती को आप प्लीज़ मत कीजिएगा, क्योंकि वो सभी गलतियाँ बहुत ही इरिटेटिंग है। तो आपको सबसे पहले स्टेप जो करना है वो है आपको आपके Mobile को, आपके कंप्यूटर, आपके लैपटॉप को रिफ़्रेश करना है। इस स्टेप से क्या होता है कि आपके Mobile के बैक में जितने भी अदर फंक्शंस चल रहे होंगे वो सभी के सभी रिमूव्ड हो जाते हैं। और रिमूव होने के बाद आप जब videos अपलोड करेंगे तो वो फटाक से अपलोड होता है, कोई भी दिक्कत नहीं आती। तो आपको सबसे पहले आपके Mobile को रिफ़्रेश करना है, यह स्टेप सबसे पहले कीजिएगा आप जब भी भी YouTube के videos YouTube पर अपलोड करने जाएंगे।
और यह फर्स्ट स्टेप शायद ही आपको किसी यूट्यूबर ने बताया होगा। क्लीनर से सभी कैके निकल जाती है जो फाइल्स की वजह से क्रिएट होता है।
उसके बाद आपको सिक्योरिटी स्कैन करना होता है। और ये जो भी सिस्टम है ये रेडमी के हर Mobile में अवेलेबल है, दूसरे Mobile का मुझे पता नहीं, उसमें जो सिस्टम रहेगा उसको आप यूज़ कीजिएगा और आपके Mobile को रिफ़्रेश कर लीजिएगा। ये सब करने के बाद आप अपने Mobile को बूस्ट कर दीजिएगा, सो उससे उसकी स्पीड थोड़ी इंक्रीज़ हो जाएगी। तो इससे आपका videos को कोई दिक्कत नहीं होगा अपलोड होने में। तो यह काम करने के बाद, यह सब करने के बाद आपको क्या करना है, क्रोम ओपन कर लेना है। आप जब भी videos अपलोड कर रहे होंगे, अगर आपके पास YouTube स्टूडियो ऐप है तो भी आप क्रोम पर ओपन करने के बाद ही videos को अपलोड कीजिएगा। तो इधर क्रोम पर आप अपने स्टूडियो ऐप को ओपन कर लीजिएगा। उसके लिए आपको लिखना होगा studio dot youtube dot com, तो ओपन हो जाएगा आपका channel. ये मेरा channel है, आप देख सकते हैं कि मेरे channel पर ज़ीरो सब्सक्राइबर्स हैं और मैंने कल ही इस Video को अपलोड किया हूँ और मेरे videos को फाइव व्यूज़ गए हैं। और ज़ीरो सब्सक्राइबर होने के बावजूद अगर आपके videos को व्यूज़ आते हैं, वो होते हैं आपके डिस्क्रिप्शन में जो सर्च नेम आप डालते हैं उसके वजह से। क्योंकि ज़ीरो सब्सक्राइबर होने के बाद आपका videos किसी को सजेस्ट जाता ही नहीं। अगर आप सर्च नेम वो डाल देते हैं अपने videos में, तो जो अल्गोरिदम रन होता है YouTube का, उसके अल्गोरिदम में अगर आपका सर्च नेम्स आते हैं तो आपके videos को वो डिस्प्ले करते हैं। इसीलिए मैं आप लोगों को इस Video में बताऊंगा कि ज़ीरो सब्सक्राइबर होने के बावजूद भी आप अपने videos को कैसे सर्च में ला सकते हैं। तो आप Video को ध्यान से समझिए। तो अपलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, कोई भी वीडियोज़ अगर सिलेक्ट करना है अपलोड करने के लिए तो आपको क्रिएट पर या नीचे जो अपलोड का साइन दिख रहा है उस पर जा सकते हैं। क्रिएट पर जाते हैं तो देखिए अपलोड का साइन इधर भी बता रहा है और इधर भी ऑलरेडी देकर रखा है। तो उस पर क्लिक करते हैं तो आपको एक पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज पर जाने के बाद ये पेज जैसे ही ओपन हो जाता है तो आपको सिलेक्ट करना है आपका फाइल। तो ये उस पर क्लिक करने के बाद फाइल आ जाएगा, तो फाइल को आपको ओपन करना है। इधर से आपको आपके Video को सिलेक्ट करना है। आपका Video इधर अब अपलोडिंग के लिए डाल दिया गया है। अब जब तक ये Video अपलोड होता है तब तक मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग्स के बारे में। इधर मैंने पहले से ही टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग्स लिख कर रखा हूँ और उसे कॉपी कर कर रखा हूँ। तो यह काम आप सबसे पहले कर कर रखिएगा। यह गलती आप बिल्कुल मत कीजिएगा जब भी, भी आप YouTube पर वीडियोस अपलोड कर रहे होंगे। और हमेशा क्रोम पर ही कीजिएगा, क्योंकि गूगल एक ऐसा नेटवर्क है जिससे सभी के सभी अदर नेटवर्क जुड़े हुए हैं। तो आप जब भी, भी जो चीज़ गूगल पर डालते हैं वो उन सभी अदर नेटवर्क्स पर जाकर स्प्रेड हो जाता है। इसीलिए आप जब भी YouTube पर वीडियोस अपलोड करेंगे तो गूगल पर, क्रोम पर आपका स्टूडियो ऐप ओपन कर कर ही उधर आप अपलोड कीजिएगा। तो इधर मैंने कॉपी पहले से ही कर कर रखा है अपने टाइटल को, तो मैं वो डाल देता हूँ। तो ये देखिए नीचे मैंने वो सभी चीज़ों को कॉपी कर कर रखा है, तो ये मैंने टाइटल इधर पेस्ट कर दिया। डिस्क्रिप्शन को भी मैंने पहले से ही लिख कर रखा था और कॉपी भी कर कर रखा हूँ, तो उसे मैं इधर पेस्ट कर दिया हूँ। अब देखिए ये जो दिख रहा है, ये जो सर्च नेम दिख रहा है, इसे मैंने अपने टैक्स में डालने के लिए सिलेक्ट किया था। तो इसे मैं सिलेक्ट करके कट कर देता हूँ, क्योंकि इसके अंदर अगर मैं जो सर्च नेम लिखा हूँ डालने के लिए उसे डालता हूँ तो ये बहुत ही बड़ा हो जाएगा, इसके अंदर कैरेक्टर्स लिमिट के ऊपर चले जाएंगे। हमारा Video तेरह परसेंट अपलोड हो चुका है। इधर अब मैंने टाइटल में ये सब डाल दिया है। टाइटल में मैंने अपने वीडियोज़ के बारे में थोड़ा बहुत बता दिया हूँ, और ये Video जो बताया हूँ ये Video है how to trace lost mobile by phone number, I M E I number और ईमेल आईडी। इस Video में मैं एक्चुअल में बताया हूँ कि जो सेटिंग अगर आप करते हैं और वो टेक्निक यूज़ करते हैं तो अगर आपका Mobile लॉस्ट हो जाता है तो आपका Mobile आपको मिल भी सकता है। और इस Video में मैंने एक डेमो भी दिखाया है। अगर आप ये Video देखते हैं तो देखने के बाद जो मैं सेटिंग्स बताया हूँ आप प्लीज़ वो सेटिंग कर लीजिएगा, ठीक है। ये Video को, इस Video में मैंने अपने दो दूसरे वीडियोस को भी प्रमोट किया हूँ। अब नीचे जो दिख रहा है जगह, जो स्पेस बचा है उसमें मैं सर्च नेम पेस्ट करने वाला हूँ। तो ये देखिए मैं सर्च नेम पहले से लिख कर रखा हूँ और ये देखिए मैंने कितने सारे सर्च नेम रखा हूँ अपने वीडियोज़ के लिए। तो ये सर्च नेम किधर से सेलेक्ट करने का, कैसे सजेस्ट करने का, कैसे लिखने का, ये सभी टेक्निक मैं आप लोगों को एक दूसरे Video में डिटेल में बता दूंगा, क्योंकि इस Video में अगर बताता हूँ तो ये Video बहुत ही लंबी हो जाएगी। तो इसलिए ये सर्च नेम कहाँ से लेना है, कैसे सेलेक्ट करना है, कैसे बनाना है, ये सभी चीज़ डिटेल में आप लोगों को मैं दूसरे Video में बता दूंगा। तो इधर मैंने सर्च नेम भी डाल दिया हूँ और हमारी Video 24% अपलोड हो चुकी है।
अभी ये हमारा डिस्क्रिप्शन का ख़त्म हो गया। डिस्क्रिप्शन में आपको क्या करना है कि आपको आपके video के बारे में थोड़ा बहुत बताना है डिटेल में। उसके बाद आप जिस video को प्रमोट करना चाहते हैं, अगर वो video इस video के साथ रिलेटेड है तो उसे भी डाल सकते हैं। उसके बाद नीचे जो भी स्पेस बच जाता है उसमें आपको आपके video को किस सर्च नेम से कोई भी व्यूअर सर्च कर सकता है वो सभी के सभी सर्च नेम डाल देने हैं। और ये सर्च नेम किधर से लेना है इसके बारे में दूसरा video बनाऊंगा, उस उधर आप जाकर डिटेल में समझ लीजिएगा। उसके बाद अगर आपने थंबनेल आपको पहले से बना कर रखना है और उसे सिलेक्ट कर लेना है। इधर मैं ब्राउज़ कर रहा हूँ, मैंने इधर थंबनेल अपना सिलेक्ट कर लिया। थंबनेल सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको बताया जाएगा प्लेलिस्ट। अगर आपके पास कोई प्लेलिस्ट है, अगर इस video के साथ ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं इस video को उस प्लेलिस्ट में। अगर नहीं करना चाहते, आप कोई प्लेलिस्ट नहीं बनाए तो कोई बात नहीं। उसके बाद आपको no it's not made for kid करना है। अगर आप yes it's made for kid करते हैं तो आपका video मोनेटाइज नहीं होता, तो आपको वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद एज रिस्ट्रिक्शन में अगर आपकी video एज रिस्ट्रिक्शन है तो ही डालिएगा, अगर नहीं डालते हैं तो, तो भी चलता है। उसके बाद जब आप शो मोर करेंगे तो इधर आपको बताएगा अगर आपकी video पेड प्रमोशन है तो आप इस बॉक्स को टिक कीजिएगा, अगर नहीं है आपका खुद का कंटेंट है तो आप मत कीजिएगा। इसका जो टैक्स आता है, टैक्स में जो चीज़ पुट करना है उसके लिए मैंने पहले से बना कर रखा है, तो आप ये सभी काम पहले से लिख कर रखिएगा। अब जैसे ही टैक्स में पुट करते हैं तो आपको किधर भी क्लिक करना है, बस टैग का जो बॉक्स है उसके अंदर मत क्लिक कीजिएगा वरना। और टैग्स लिखने के लिए आपको हमेशा हैश टैग और कॉमा डालना पड़ता है तो ही जाकर यह टैग माना जाता है। अभी मैंने टैग्स जो लिखे है वो उसके अंदर जो कैरेक्टर की लिमिट्स है उससे मैंने ज़्यादा लिखे हैं, तो मैं कुछ कैरेक्टर्स कम कर देता हूँ, तो ये मैंने कम कर दिए। तो अब देखिए जो उधर रेड कलर का साइन आ रहा था डिटेल के नीचे, अभी वो ब्लू हो चुका है। अब टैग डालने के बाद आपने अपने video किस लैंग्वेज में बनाया है उस लैंग्वेज को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने इस video को हिंदी में बनाया है तो इसलिए मैं हिंदी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद कैप्शन अगर आपने बना कर रखा है, लिख कर रखा है तो आप कैप्शन उधर को पेस्ट कर दीजिएगा। मैंने कोई ऐसा कैप्शन नहीं लिखा है। उसके बाद रिकॉर्डिंग डेट्स और लोकेशन किधर आपने शूट किया वो सब चीज़ अगर बताना है तो बता सकते हैं, नहीं बताना है तो कोई बात नहीं। नीचे, नीचे दिया गया है अगर यह video आपके खुद के कंटेंट तो आप इधर स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस लीजिएगा, अगर दूसरे के हैं तो आप इधर बता दीजिएगा कि कॉमन क्रिएटिव दूसरे का मैंने लिया हूँ। तो आप इधर देख सकते हैं, अगर आपका खुद का है तो आप इधर से बता दीजिएगा, अगर दूसरे का है तो क्रिएटिव कॉमन्स ये बता दीजिएगा। उसके बाद नीचे आते हैं तो आपको बताया जाएगा कैटेगरी, आपकी videos कौन सी कैटेगरी में आती है वो हिसाब से ही कैटेगरी को चूज कीजिएगा। अगर आपकी video साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कैटेगरी में आती है और आप एंटरटेनमेंट डालते हैं तो आपकी video जल्दी ग्रो नहीं करेगी।
तो आप इस बात का ध्यान में रखिएगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। उसके नीचे आते हैं तो कमेंट्स एंड रेटिंग का ऑप्शन आता है। तो मैंने जो हाईली पोटेंशियल कमेंट्स है उनको दिखाने के लिए इधर सेलेक्ट कर रखा हूँ और जो इनअप्रोप्रिएट है उसको हाइड करने के लिए बताया हूँ। और नीचे जो बॉक्स आ रहा है so how many viewers like and dislike, उसको आप टिक कर रखिए, उससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी videos को कितने लोगों ने पसंद किया है। तो आप ये सब काम करने के बाद आपको कुछ गलतियाँ नहीं करनी है, वो सब गलतियाँ मैं आप लोगों को बताता हूँ, आपको जो गलतियाँ नहीं करनी है। जैसे ही आप यह पेज को ओपन कर लेते हैं तो यह पेज एक बार ओपन हो जाता है तो आपको कोई दूसरा पेज ओपन नहीं करना है। उससे क्या होगा कि अगर यह पेज का जो नेटवर्क है, अगर वो कनेक्टिविटी एक बार भी कट जाता है तो दूसरी बार वो वापस स्टार्टिंग से अपलोड करना स्टार्ट करता है। तो आप हो सके तो यह गलती बिल्कुल ही मत कीजिएगा। अगर आप Mobile का नेटवर्क यूज कर रहे होंगे तो Mobile का डेटा वाईफाई पर है तो ठीक है चलेगा, पर टाइम आपका लगेगा और ये बहुत ही मुश्किल होता है वापस से उस लेवल पर आकर उस कनेक्टिविटी को वापस से पकड़ना। इसीलिए जब आप इस पेज पर आ जाते हैं तो आप सब चीज़ पहले से ही कॉपी करके रखिएगा, टैग्स, डिस्क्रिप्शन, टाइटल्स, और इधर पेस्ट करने का ही काम कीजिएगा। एक बार इस पेज पर आ जाते हैं तो इस पेज के पीछे दूसरा कोई भी पेज ओपन मत कीजिएगा, वरना videos को अपलोड करने में बहुत ही दिक्कत आएगी और वो जो दिक्कत आती है वो बहुत ही इरिटेटिंग रहती है। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। यह पहला गलती थी जो आप मत कीजिएगा। दूसरी गलती यह है कि आप जब भी कोई म्यूजिक या कोई video या कोई सीन डालते हैं, उसके अंदर जो म्यूजिक डालते हैं तो म्यूजिक जब कट करते हैं इसके अंदर ही, इस पेज पर ही, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो म्यूजिक को इस पेज पर मत कट कीजिएगा। वो जितने भी म्यूजिक आपकी कॉपीराइट आती है तो आप एक्चुअल में अलग से जाकर वापस से उस video को अपलोड कीजिएगा, क्योंकि इधर को कट करते हैं तो हर बार जितने बार आप कट करेंगे हर बार आपको आपका videos स्टार्टिंग से जाकर अपलोड होएगा और उतना ही ज़्यादा आपका डेटा लॉस होएगा। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप जब भी, भी कट कर रहे होंगे आप अपने videos को, जो भी कॉपीराइट म्यूजिक रहती है या कॉपीराइट videos रहते हैं उससे कट कर रहे होंगे तो आप उसका कितने टाइम स्पैन में वो कॉपीराइटेड है उस चीज़ को आप लिख लीजिएगा किसी पेज पर। उसके बाद जाकर एक्चुअली इधर video आपने एडिट किया रहेगा उधर जाकर उसको एडिट कीजिएगा, उसके बाद आप वापस आकर इधर अपलोड कीजिएगा। वरना आप इधर से ही अपलोड करते हैं तो बहुत ही वक्त लेता है और बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है, आप इरिटेट हो जाएंगे। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा। यह दूसरा काम था। तीसरा काम था, आप जब भी videos अपलोड करेंगे वो हमेशा क्रोम पर ही जाकर अपलोड कीजिएगा।
ये देखिए हमारी Video इधर 97% अपलोड हो चुकी है, आप देख सकते हैं। ये देखिए 98% हो चुकी है। अब ये Video जैसे ही अपलोड हो जाती है उसके बाद इसका प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद चेकिंग होगा। चेक करते हैं कि मैंने किसी दूसरे कंटेंट या कोई म्यूजिक या कोई videos तो नहीं लिया हूँ। अब देखिए अपलोड कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद अब प्रोसेसिंग होएगा, प्रोसेसिंग होने के बाद चेकिंग होएगा। तो आप इधर देख सकते हैं कि मैंने सभी के सभी चीज़ें डाल दिया हूँ। आपको ये सभी चीज़ें बार बार चेक कर लेना होगा। अब देखिए हम-, हमारी Video की प्रोसेसिंग चालू हो चुकी है। अब हमारी Video की चेकिंग चल रही है। अब ये चेक होगा कि मैंने किसी का यूज़ किया है कॉपीराइट कंटेंट या नहीं। वो चेक करने के बाद मेरी videos को कॉपीराइट है या नहीं है वो चीज़ बता देंगे YouTube. ये देखिए मेरी चेकिंग कंप्लीट हो चुकी है और मेरे videos के अंदर कोई भी कॉपीराइट कंटेंट नहीं है, वो बता दिया गया है, नो इश्यू फाउंड। तो आप नी-, ऊपर देख सकते हैं चेक में वो पूरी तरह ब्लू में टिक हुआ है। तो आपका जैसे ही इस पेज पर सब चीज़ डालकर हो जाएगा, description, title, thumbnails, tags, categories, तो आपको ये करने के बाद नेक्स्ट करना है। आप जब नेक्स्ट करते हैं तो इधर आपको पूछता है आप कोई सबटाइटल्स लिख कर रखे हैं तो वो डाल दीजिए। मैंने ऐसा कुछ लिख कर नहीं रखा है इसलिए मैं वो ऐड नहीं कर रहा। अगर आप किसी और videos को प्रमोट करना चाहते हैं इस Video के साथ तो आप उसके लिए क्या करेंगे कि उन videos को इसके एंड स्क्रीन पर ऐड कर दीजिएगा। तो इधर मैं दो videos लेता हूँ। ये देखिए इसके लिए ये एलिमेंट को मैंने सेलेक्ट कर लिया और आप पहले बॉक्स में क्लिक करते हैं तो उस बॉक्स में आपको जो भी Video डालना होगा वो डाल लीजिएगा, सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं इस Video को सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद दूसरे बॉक्स में आपको क्लिक करना होगा, उसके उस बॉक्स में कौन सा Video डालना है उसको आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो उसके लिए मैं यह Video सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो वो Video सेलेक्ट करने आपको videos how to share YouTube उसमें जाना है। तो अब मैंने दोनों ही Video सेलेक्ट कर लिए। अब इधर आपको क्या करना है, सेव कर दिया। अब एंड स्क्रीन पर वो दोनों ही Video प्रमोट करने के लिए मैंने सेव कर दिया है। उसके बाद अगर आप अपने इस Video के साथ कोई प्लेलिस्ट या कोई कार्ड ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। मैंने कोई प्लेलिस्ट नहीं रखा है तो इसके लिए मैं प्लेलिस्ट नहीं ले रहा हूँ। मैंने किसी दूसरे channel का अगर आप प्रमोट करना चाहते हैं तो उस channel का आप लिंक उधर पेस्ट कर सकते हैं, डाल सकते हैं। मैं इधर Video डाल देता हूँ, कोई एक Video ले लेता हूँ, इस Video को मैं ले लेता हूँ, डाल देता हूँ उधर को। तो इधर हमने एंड स्क्रीन और कार्ड्स को डाल दिया है। जो आई बटन बोलते हैं ना, जो ऊपर को शो होता है, उसको ही ऐड कार्ड्स बोलते हैं। और अगर आपके पास सबटाइटल तो आप डाल सकते हो। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है।
अब नीचे के भी नेक्स्ट को यूज़ करके जा सकते हैं और ऊपर को भी डायरेक्टली अगर आप क्लिक करते हैं तो भी आप जा सकते हैं। तो चेक्स में इधर देख सकते हैं कि नो इश्यू फाउंड हुआ है, कॉपीराइट क्लेम नहीं आया है मुझे क्योंकि मैंने किसी का कंटेंट यूज़ नहीं किया है। उसके बाद आपको विजिबिलिटी में जाना है। अगर आपको ये video पब्लिश करना है, अनलिस्टेड रखना है या प्राइवेट रखना है तो उसके हिसाब से आप इधर सिलेक्ट कीजिएगा। मैं इसे अनलिस्ट करता हूँ क्योंकि इस video को मैंने कल ही अपलोड किया था और पब्लिश भी कर चुका हूँ। इसके बाद आप इसे सेव कर दीजिएगा। तो इधर हमारी यह video पूरी तरह से अपलोड हो चुकी है। इधर कॉपी, अब देखिए मैंने इस video को कल ही अपलोड किया था और इसे में पाँच व्यूज़ आए भी गए हैं। और अगर आप इस video की एनालिटिक्स देखते हैं तो मैं अपने video को सबसे पहले खुद ही देखता हूँ। उससे क्या होता है कि मुझे पता चल जाता है कि मेरी videos की लेंथ जो है पूरी टोटल वो कितनी है। तो ये देखिए मैंने इधर video को जो पहली बार देखा था तो उसकी लेंथ इतनी बड़ी है, तो उससे मुझे पता चल जाता है कि दूसरे अगर मेरे videos को देखते हैं तो मेरे videos को पूरे देखते हैं, आधे देखते हैं, उस चीज़ से मुझे पता चल जाता है। ये देखिए मेरे videos को जितने भी व्यूज़ आए हैं सभी ने पूरी तरह से देखा है। और मेरा video उनको सजेस्ट क्यों हुआ और कैसे हुआ वो सब चीज़ आपको डिपेंड करते हैं। आप अपने डिस्क्रिप्शन में जो सर्च नेम लिखते हैं वो सर्च नेम की वजह से ही होता है। अगर आपके डिस्क्रिप्शन में वो सभी सर्च नेम आते हैं तो आपके video उनको डिस्प्ले होएगा। तो इसीलिए मैं आप लोग को दूसरा video बनाऊंगा जिसमें बताऊंगा कि वो सर्च नेम कहाँ से सिलेक्ट करना है, कि जो व्यूवर वही सर्च नेम सिलेक्ट करे। वो टेक्निक मैं आप लोगों को दूसरे video में बनाऊंगा। तो इधर मैंने आपको समझा दिया कि YouTube पर videos अपलोड करने का सही टेक्निक क्या है। तो आप इसी टेक्निक के थ्रू YouTube पर videos अपलोड कीजिएगा। और जो मैंने गलतियाँ बताया हूँ कि एक बार वो पेज ओपन हो जाती है तो दूसरा पेज आप सेलेक्ट नहीं कीजिएगा, दूसरा पेज ओपन मत कीजिएगा। और पहले से ही आप टाइटल, डिस्क्रिप्शन ये सब चीज़ें लिख कर रखिएगा, तो आपको बार बार पेजेस चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर एक बार कनेक्टिविटी कट जाती है तो बहुत ही दिक्कत होता है उसे वापस से कनेक्ट करने में, और ऊपर से वो videos वापस स्टार्टिंग से अपलोड करना स्टार्ट कर देते हैं। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अगर आपको ये video अच्छी लगी होगी तो video को लाइक कीजिएगा और मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा।